Hello everyone, I am Akash Gore, welcome back to Indian Medical Lecture. नया टॉपिक डिस्कस करने वाले Surgical dressing, घाव पर बांधने वाले पट्टियों की प्रक्रिया, टाइप्स, यानी कि जो हम वुंड पे अप्लाई करते कितने टाइप से वुंड, मतलब कौन कौन से घाव पे कौन कौन सी पट्टियाँ बनती है, कितने टाइप से Surgical dressing होती है, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में समझेंगे। और हमारी वीडियो का मेनली पर्पस है मेडिकल स्टूडेंट को बताना, उनको नॉलेज को इंक्रीज करना। किसी को भी पर्सनल मेडिकेशन लेने की सलाह हम लोग नहीं देते हैं। ये कारण ये है क्योंकि अपनी बिना मर्जी से कोई भी दवाइयाँ ले लेता है, वो सब नहीं। Only for medical student, nursing, pharmacist and practitioner. आइए स्टार्ट करते हैं Surgical dressing, यानी कि घाव में बांधने वाली पट्टियों की प्रक्रिया क्या है, क्या होती है। देखिएगा, Surgical dressing is a process in which promote a wound healing process, यानी कि पट्टियां बांधने एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें घाव भरने की प्रक्रिया को बढ़ा दिया। देखिएगा, चोट लगती है, घाव बन गया, अब वो घाव ऑटोमेटिकली धीरे धीरे हमारा हील होता है। परंतु क्या होता है कि अगर उसको जल्दी घाव भरना है, घाव में इन्फेक्शन ना हो, कोई पस ना बने, जल्दी जल्दी घाव भर जाए, तो हम लोग क्या करते हैं, पट्टियाँ बांधते हैं, यानी कि Surgical dressing करते हैं, उसकी ड्रेसिंग करते हैं। तो जो ड्रेसिंग का मेनली पर्पस होता है किसी भी घाव के भरने की प्रक्रिया को जल्दी कर देना। नेक्स्ट लाइन देखिएगा, Surgical dressing prevent from the infection and provide the comfort to the patient, यानी कि पट्टियां बांधने की ऐसी प्रक्रिया है जिससे संक्रमण का जो खतरा है कम रहता है और मरीज का आराम भी लगता है। यानी कि चोट लग गई, घिस गया, फिर पट्टी बांधने के बाद लगता है ना कि हाँ थोड़ा सा ठीक लग रहा है, दर्द कम है, आराम कम है, व्यक्ति को कंफर्ट लगता है और फिर उसमें इन्फेक्शन भी नहीं होता, यानी कि कुछ मक्खियाँ वक्खियाँ घाव पर बैठती रहती है, इन्फेक्शन करती रहती है। और भी बहुत सारे रीजन्स होते हैं, अदर एनवायरनमेंट के कोई पार्टिकल्स उस पर जमते हैं तो वो भी इन्फेक्शन होता है, तो हमें इन्फेक्शन से भी बचाती है। साथ ही साथ वो क्या करती है, हमारे कंफर्ट भी पेशेंट को प्रोवाइड करती है Surgical dressing. आइए आगे बढ़ते Surgical dressing के बारे में। पर्पस, क्या उद्देश्य होता है, मैंने जैसे बताया आपको क्या उद्देश्य है, क्या पर्पस है। भैया प्रोटेक्शन ये करेगा, प्रोटेक्शन सुरक्षा करके रखेगा। एब्जॉर्प्शन अवशोषण, अब ये याद रखिएगा ये एब्जॉर्प्शन क्या कर रहा है, इस लाइन को थोड़ा सा समझिएगा, मैं आपको ड्रेसिंग में बताऊंगा आगे। एब्जॉर्प्शन मतलब क्या, वह सिंपल चीज़ है, कोई अगर घाव है जिसमें मवाद वगैरह निकल रहा है या खून वगैरह निकल रहा है, तो पट्टी लगाने के बाद वो सोख लेती है ना उस चीज़ को। जब आप पट्टी निकालते हो देखते हो वो कड़क कड़क हो गई है, उसमें खून जम गया, तो वो एब्जॉर्ब का काम भी, कुछ ऐसी पट्टियाँ होती है जो एब्जॉर्ब भी करती है, है ना। अलग अलग, जैसे कि देखो पट्टियां हम अलग अलग विषय में अलग अलग चीज़ों में बांधते हैं, जैसे कि कोई जल गया है, किसी को एक्सीडेंट से घिस गया है, किसी को मवाद वाला घाव बन रहा है, किसी को सूखा घाव बन रहा है, है ना। तो इस तरह से जो घाव होते हैं इनके अकॉर्डिंग अलग अलग होता है।
एक होता है कंफर्ट, यानी कि सबको पता है आराम तो देती ही है पट्टियां बांधने के बाद। मॉइस्चर कंट्रोल, कुछ कुछ नमी का, नमी पर नियंत्रण रखना, मतलब कि ऐसे घाव भी होते हैं जिसमें मवाद बनते, उस मवाद को सोखने का काम भी करना पड़ता है पट्टी को, वो अलग प्रकार की पट्टियां होती है। एंटी माइक्रोबियल यानी कि ऐसी पट्टियां भी होती है जिनमें ऐसे एंटी माइक्रोबियल एजेंट होते हैं जो कि इन्फेक्शन को मार देते हैं, माइक्रोबियल एजेंट जो होते हैं उनको किल करते हैं। तो ये मेन पर्पस होता है प्रोटेक्शन का, एब्जॉर्प्शन का, कंफर्ट देने का, साथ में मॉइस्चर कंट्रोल का और एंटी माइक्रोबियल का। ठीक है, आगे बढ़ता हूं मैं यहाँ से ड्रेसिंग में ही। अब आता है आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। याद रखिएगा surgical dressing use two type. Important point है कि भैया सर्जिकल जो ड्रेसिंग होती है दो प्रकार से इस्तेमाल की जाती है आपकी। कौन कौन से दो प्रकार? पहली होती है आपकी primary surgical dressing. Primary surgical dressing that is directly place on wound, यानी कि प्राइमरी Surgical dressing जो कि घाव पर सीधी रखी जाती है। आपने देखा है पहले आ, गोल करके और उसको प्रॉपर बना के फिर उस पर क्या बीटाडीन वगैरह लगा के फिर डायरेक्टली वुंड पे रखते हैं, उसके बाहर से एक और पट्टी बांधते हैं। तो प्राइमरी कौन सी हुई जो पहले रखते हैं, और सेकेंडरी कौन सी हुई, दूसरे टाइप लिखा है secondary surgical dressing that is use on primary surgical dressing. Secondary surgical dressing को प्राइमरी Surgical dressing के ऊपर रखा जाता है। प्राइमरी Surgical dressing के ऊपर हम लोग प्लेस करते हैं और उसको रैप करते हैं। याद रखिएगा दो प्रकार के बेसिक टाइप है। अब हम इसको बेसिकली डिटेल से पढ़ेंगे Surgical dressing के टाइप्स के बारे में। टाइप ऑफ Surgical dressing यानी कि Surgical dressing के कितने प्रकार होते हैं मुख्य रूप से। Surgical dressing is two types based on form and function. पहला जो आया है जो Surgical dressing है फॉर्म यानी कि किस रूप में उपलब्ध है, और फंक्शन वो क्या कार्य करती, इसके आधार पर कुछ प्रकार को डिफाइन किया गया है। Surgical dressing ऑन फॉर्म यानी कि रूप के आधार पर वो कैसी दिखती है उसके बेसिस पर Surgical dressing. सबसे पहले आता है gauze. It is available in roll, pads and sponge, यानी कि यह रोल, पेड्स और स्पॉन्ज के रूप में अवेलेबल रहता है। देखिएगा आप यहाँ पे डायग्राम देख पा रहे होंगे, स्पॉन्ज आपने सबने देखे, स्पॉन्ज होते हैं वो ऐसे चपटे पेट जैसे भी हो सकते हैं, ऐसे रोल में भी आ सकते हैं, और साथ में वो आपको स्पॉन्ज स्पॉन्ज के रूप में भी आपको देखने को मिलते हैं आपको गोस, है ना। जैसे कि एग्जाम्पल लिखा है मैंने, कैरलिक्स आता है, क्यूरिटी आता है, कर्टी या फिर कैरलिक्स, ये दोनों कंपनीज का नाम है जिनके नाम से सबसे ज़्यादा मार्केट में बिकता है ये कैरलिक्स। जैसे यहाँ पर डायग्राम में कैरलिक्स को दिया गया है, याद रखिएगा। तो सबसे पहला है रूप के आधार पर गोज। इसके बाद आगे बढ़ते हैं Surgical dressing में हम लोग अब आता है आपका एडेसिव ड्रेसिंग। एडेसिव ड्रेसिंग क्या होता है? They have adhesive border and medicine present centrally, यानी कि इनके चारों तरफ एडेसिव होता है और बीच में दवाई उप-, उपलब्ध होती है। आप ये डायग्राम देख पा रहे होंगे, ठीक है। एडेसिव मतलब इनमें क्या है, कई चारों तरफ से तो चिपकने वाला होता है, बीच में स्पॉन्ज होता है, यानी कि आपने बैंड एड देखी होगी, ठीक है। बैंडेड, बैंडेड जो आप बांधते हो ना कि चो-, कट गया, चोट लग गई तो आप ल-, पेट की चिपका लोगे, चिपकती है, तो उसके चारों तरफ से चिपकने वाला मटेरियल होता है और बीच में हल्का सा स्पंज टाइप का रहता है जो कि सोखने का काम करता है या फिर उसमें, अ, जो है Medicine उपलब्ध रहती है, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा, एडेसिव ड्रेसिंग भी होती है। इसमें बैंडेड और कम्फिल प्लस, कम्फिल प्लस भी आती है, बड़ी वाली रहती है, छोटी थोड़ी सी कम्फिल प्लस, और बैंडेड जो होती है आपने सबने देखी है बैंडेड किस टाइप से आती है, वो एडेसिव ड्रेसिंग के अंदर आएगी आपकी। अब आती है आपकी नॉन एडेसिव ड्रेसिंग, ऐसी ड्रेसिंग जो कि चिपकती नहीं है, ठीक है। It is not adhesive, require secondary fixation, यानी कि इसमें चिपकती नहीं है, अपने आप कुछ और बांधना पड़ेगा चिपकाने के लिए इसको, ठीक है। सेकेंडरी ड्रेसिंग में किसी प्रकार का चिपचिपा पदार्थ या चिपकने वाला पदार्थ नहीं होता। एग्जाम्पल है एडेप्टिव और जीरो फॉर्म। एडेप्टिव और जीरो फॉर्म दो प्रकार की होती है आपकी। देखिएगा ये जीरो फॉर्म ड्रेसिंग है, इस टाइप का आपका पूरा रोल आता है, इसमें Medicine रहती है, इसको आपको घाव के ऊपर रखना होता है केवल और बाद में किसी सेकेंडरी ड्रेसिंग से उसको बांधना पड़ेगा, इसमें कुछ भी चिपकने वाला नहीं आता। ये होती है नॉन एडेसिव ड्रेसिंग। एडेप्टिव और जीरो फॉर्म एग्जाम्पल याद रखिएगा। अब आती है hydrocolloidal dressing. It is available in sheet that comfortable on wound, यानी कि चिप, शीट में होती है, चिपचिपी होती है, मतलब चिपकने वाली होती है और शीट फॉर्म में होती है, ऐसी चौड़ी होती है, बीच में Medicine होती है, इसको निकाल के चिपका सकते हो आप किसी भी ऊपर। डिओडर्म आती है, कम्फिल प्लस आती है, ये सारी आपको इस तरह से शीट में देखने को मिलेगी, याद रखिएगा ये भी इंपॉर्टेंट है, हाइड्रोकोलाइडल ड्रेसिंग के नाम से मिलेगी। नेक्स्ट आती है आपके surgical dressing based on function. अभी तक हमने फॉर्म यानी कि रूपों के आधार पर बात की है कि Surgical dressing कितने टाइप से होती है। अब बात करते हैं उनके फंक्शन यानी कि काम क्या-क्या करेगी, वो किस प्रकार से कार्य करती है, उस आधार पर हम लोग पढ़ेंगे। पहली होती है moisture dressing. Moisture dressing it is use on dry wound and relief water and release water, यानी कि जो, अ, Surgical dressing हमने पहले पढ़ी है मॉइस्चर, मॉइस्चर का मतलब यही होता है कि भैया मॉइस्चर देना, यानी कि हल्का हल्का कुछ लिक्विड पदार्थ को छोड़ना, और इनका इस्तेमाल जो कि सूखे घाव होते हैं, एक घाव बन गया ऐसा वो तड़तड़ा रहा है, वो सूख रहा है, या फिर वो सूखा घाव है पर भर नहीं रहा है, घाव तो है पर सूखा है, तो उसको हल्का हल्का मॉइस्चर देगी जिससे जो सेल से अच्छा रिकवर करेगी और जल्दी वो वुंड हील हो पाएगा। इसमें सबसे पहली जो ड्रेसिंग आती है हमारी हाइड्रो जेल्स के नाम से आपको मार्केट में मिलती है। It is available in sheet that contain glycerin and release water. यह चिप, अ, यह चपटी चपटी होती है, शीट जैसी होती है एवं लंबी होती है, जिसमें ग्लिसरीन पाया जाता है और यह थोड़ी थोड़ी मात्रा में घाव पर पानी छोड़ती रहती है। अब डायग्राम को जूम करके बताता हूँ। ये इस तरह से कोई अगर सूखा घाव बन गया है स्किन पे, त्वचा पे, तब उसमें आप ग्लिसरीन का इस्तेमाल कर सकते हो। ग्लिसरीन की जो आती है आपकी वो, ठीक है। नाम है इसका हाइड्रोजेल्स के नाम से आपको आ, समझ में आ जाएगा। हाइड्रोजेल्स की बहुत सारी कंपनीज बेचती है तो वो आपको मिल जाएगी। सूखे घावों पर इस्तेमाल की जाती है। It is mainly use on dry wound and dry burn, यानी कि कोई जल गया है, स्किन जल गई है, सूखी स्किन है, तब भी इस्तेमाल की जाएगी। एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं तो इंट्रासाइट जेल, इंट्रासाइट जेल के नाम से आपको मिलेगी। ये आपको जो यूज की गई है यहाँ पे, ये इंट्रासाइट जेल ही होती है। इंट्रासाइट जेल जो कि किसका प्रकार है, हाइड्रोजेल्स का एक प्रकार होती है। इंट्रासाइट जेल के नाम से आपको मार्केट में मिलेगी, सूखे घावों पर इस्तेमाल की जाती है, याद रखिएगा। आगे बढ़ता हूं मैं यहां से, नेक्स्ट नंबर पे आती है एब्जॉर्बेंट ड्रेसिंग। एब्जॉर्बेंट ड्रेसिंग मतलब क्या होती है? इट इज, अभी तो हमने सूखे घावों पे पढ़ी कि भैया सूखे घावों पर रखेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी वानी छोड़ेगी, लिक्विड छोड़ेगी, घाव गीला होगा और जल्दी सूखेगा। It is use absorb pus and their liquid form. अब हम ऐसे ड्रेसिंग के बारे में, ऐसी पट्टी के बारे में पढ़ रहे हैं जो कि उन घावों पर इस्तेमाल होगी जहां पे पस बन गया है, मवाद निकल रहा है, खून उसको निकल रहा है, ब्लीडिंग हो रही है, उस जगह पर इस्तेमाल की जाएगी। यह घाव से निकलने वाले मवाद तथा दूसरे तरल पदार्थों को अवशोषित करती है। आपने देखा है घाव से मवाद भी निकलता है, हल्का पतला पानी भी निकलता है, वाइट वाइट निकलता है ना, वो सब चीज़ों को एब्जॉर्ब करने का काम करती है एब्जॉर्बेंट। इसमें आती है एलिजिनेट्स। सबसे पहला एग्जाम्पल है आपका एलिजिनेट्स। क्या होती है alginates? It is mainly use to absorb liquid and gel like substance release relieve release by wound, यानी कि इसमें बोलना है इनको कि इसका इस्तेमाल घाव से निकलने वाले चिपचिपे तथा तरल पदार्थों को अवशोषण के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। यानी कि आपके घाव से कोई लिक्विड निकल रहा है, मवाद निकल रहा है, ब्लड निकल रहा है, पानी निकल रहा है, तो उसको एब्जॉर्ब करने में मदद करेगी ताकि घाव से निकलता रहे, एब्जॉर्ब होता रहे और वो सूखता रहे। ठीक है, इसी में नेक्स्ट लाइन पढ़िए। It is mainly use to venous ulcer and surgical wound. Surgical wound body में कहीं भी हो सकते हैं, सर्जिकल वुंड है, सर्जिकल वुंड में इस्तेमाल किया जा सकता है और सर्जिकल वुंड के साथ साथ में वीनस के अल्सर वगैरह हो गए तब भी इस्तेमाल किया जा सकता है। कैल्टोस्टोट, कैल्टोस्टेट, कैल्टोस्टेट के नाम से आपको मार्केट में मिलेगी, बहुत फेमस है। कैल्टोस्टेट के नाम ही आप लोगे तो आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। इस तरह की ड्रेसिंग होती है जो कि वीनस अल्सर यानी कि जो आपकी वेंस होती है उसमें छाले हो गए हो, स्किन पे निकल गए हो, फूट गई हो, वो उसमें इस्तेमाल, और सर्जिकल वुंड बॉडी में जहाँ भी हो गए वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, है ना। आगे बढ़ता हूँ मैं, अब आती है फोम ड्रेसिंग, ऐसी ड्रेसिंग जिसमें फोम कंफर्टेबल फोम रहता है थोड़ा सा। It is available in sheet form and centrally present form, यानी कि शीट के रूप में होती है, इसे चपड़ी चपटी होती है, चौड़ी होती है और उसके बीच में फोम होता है। कुछ इस तरह से आप डायग्राम देखो, मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ। इसके चारों तरफ से ये है और बीच में क्या है, फोम टाइप का होता है जो कि एब्जॉर्ब करता रहता है, ठीक है। इसमें देखिएगा, हाँ, this foam made by polyurethane and use to absorption of excessive liquid wound and keep a wound dry. मतलब बोलना है कि काई से पॉलीयूरेथेन एक कंपोनेंट होता है, पॉलीयूरेथेन से मिलकर बना होता है, जो कि क्या काम करता है, इसका मुख्य जो इस्तेमाल होता है, इसका मुख्य इस्तेमाल अवशोषण करने का होता है। यानी कि फोम है, फोम से आपको समझ में आ रहा होगा ऐसा घाव जिसमें लिक्विड, तरल, ब्लड जो भी निकल रहा है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा फोम। पॉलीयूरेथेन से मिलकर बना होता है, पॉलीयूरेथेन इसमें पाया जाता है। It is use for surgical wound, leg ulcer and around drains, यानी कि इसका इस्तेमाल होता है सर्जिकल घाव कोई बन गया हो या फिर पाँव में छाले बन गए हो, ये घाव हुए है ना, थोड़ा सा आप इसको करेक्ट कीजिए, घाव हो गया, this is घाव, ठीक है। घाव तथा पाँव में बनने वाले छाले के उसके चारों तरफ के इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि मेपिलेक्स बॉर्डर आती है आपकी, ठीक है, और बी आर टेन फॉर्म के नाम से आपको मिलती है। ये दोनों फॉर्म आपको, दोनों नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगी, मेपिलेक्स बॉर्डर और बैटेन फॉर्म, ठीक है। इस तरह की होती है, फॉर्म होता है बीच में, मेनली इस्तेमाल एब्जॉर्प्शन में ही होती है। आगे बढ़ता हूं मैं, अब आती है हाइड्रोकोलाइडल ड्रेसिंग। हाइड्रोकोलाइडल ड्रेसिंग क्या होती है? It is available in sheet, pads and powder form. यह पाउडर फॉर्म में भी होती है और भी अलग अलग फॉर्म में अवेलेबल रहती है। It is made up jelly like substance like gelatin. इसमें जेली जैसा एक सब्सटेंस होता है जो जिलेटिन की तरह वर्क करता है, जिलेटिन से मिलकर बना होता है। It is mainly use in minor burn. यदि कोई जल गया हो, माइनर माइनर हुआ है तो उसमें इस्तेमाल किया जाएगा माइनर बर्निंग में। डिओडर्म के नाम से आपको मिलेगी, इस तरह के होते हैं डिओडर्म, यहाँ पे लिखा हुआ डिओडर्म, ये माइनर बर्निंग में इस्तेमाल की जाती है। अब आता है silicone mesh dressing. Silicone mesh dressing क्या होती है? It is available in sheet form and it is made up soft silicone. यह शीट के रूप में होती है, इसे चपटी होती है, सिलिकॉन से मिलकर बनी होती है, सिलिकॉन फॉर्म से, है ना। It is use for superficially skin damage and superficially burn, यानी कि ऊपर से कोई स्किन में खरोच लग गई हो, रगड़ लग गई हो, या थोड़ा थोड़ा ऊपर से जल गया ऊपरी स्किन, तब इस्तेमाल की जा सकती है। मैप, मैपिटेल के नाम से आपको मिलेगी। इस तरह से जाली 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 टाइप का फॉर्म आपको देखने को मिलेगा। मैपिटेल फॉर्म के नाम से आपको मार्केट में मिलती है। सिलिकॉन से मिलकर बनी होती है, सॉफ्ट होती है, जो कि चिपक जाती है आपकी वुंड पे और उसको रिलीफ देती है, ठीक है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ये भी आपका आता है सिलिकॉन मेश ड्रेसिंग के अंदर इस्तेमाल मेनली मैंने बताया है, सुपरफिशियली खरोच लग गई हो, डैमेज लग गया हो, स्किन टूट गई हो, इस्तेमाल की जाती है।
अब आते हैं कुछ स्पेशल ड्रेसिंग्स के बारे में। This type of dressing use in special condition like odour odour मतलब कि जो है बदबू वगैरह किसी घाव से आ रही हो, control and anti microbial action, यानी कि इसका इस्तेमाल जो होता है स्पेशल ड्रेसिंग इस्तेमाल की जाती है कुछ स्पेशल कंडीशंस में, जैसे कि घाव से बदबू आना और एंटी माइक्रोबियल एक्शन भी करती है, यानी कि कोई ऐसा घाव है जिसमें स्मेल आ रही हो, बदबू टाइप की निकल रही हो घाव से, तब आप स्पेशल ड्रेसिंग का इस्तेमाल कर सकते हो। एक्टिसोर के नाम से आपको मार्केट में मिलेगी, सिल्वर 22, सिल्वर 22 के नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगी। इसमें दो तीन लाइनें और पढ़िएगा। It is also widely use in cancer wound, यानी कि किसी को जो कैंसर के समय जो घाव हो जाते हैं ना, जिसमें से बहुत ज़्यादा बदबू आती है, उनमें इस्तेमाल किए जाता है। It is available in sheet that contain activated charcoal. ये शीट ऐसी चपटी होती है, देख रहे हो आप, ये काला काला है, तो इसमें बीच में शीट में चारकोल होता है। चारकोल आप समझते हो ना, कोयले वगैरह में जो वो चारकोल होता है, और चारकोल से मिलकर बनी होती है, जिससे घाव में एंटी माइक्रोबियल एक्शन तो करेगी, साथ में उसकी बदबू को भी ऑडियोर को भी कंट्रोल करेगी। यानी कि लिखा है मैंने एक्टिसॉर्ब सिल्वर twenty, uh, two hundred twenty two, two hundred twenty और एक्टिसॉर्ब 25, 220 और 25 के नाम से मिल जाएगी आपको। ज़्यादातर सिल्वर ट्वेंटी, अ, सिल्वर 220 के नाम से आपको मार्केट में मिलती है। एंटी माइक्रोबियल बाइंडिंग ड्रेसिंग लिखा हुआ है और साथ में ऑडियो वगैरह यानी कि बदबू वगैरह आने को भी कंट्रोल करेगी। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट ड्रेसिंग पे, anti microbial dressing. Anti microbial dressing it is available in gel and sheet form and contain iodine and silver, यानी कि ये जेल के फॉर्म में होती है, शीट के रूप में उपलब्ध रहती है, जो कि आयोडीन और सिल्वर से मिलकर बनी होती है, एंटी माइक्रोबियल एक्शन देती है। It is mainly use in surgical wound and minor burn. कोई माइनर बर्निंग हो गई हो, सर्जिकल वुंड हो गया हो, तब इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। एग्जाम्पल के रूप में अगर बोलो, एक्वासेल जेल, एक्वासेल एजी आती है और एक्टिकोट, एक्टिकोट आती है, एसिटिकोट, एक्टिकोट जो आप पढ़ो, एक्वासेल के नाम से आपको एजी प्लस के नाम से मिलती है। एंटी माइक्रोबियल होती है, जो कि एंटी माइक्रोबियल मतलब कि किसी भी इन्फेक्शन से ठीक करती है, उसको इन्फेक्शन नहीं होने देती। नेक्स्ट आती है आपकी, अब आती है आपके ट्रांसपेरेंट ड्रेसिंग। ट्रांसपेरेंट ड्रेसिंग क्या होती है समझिएगा। It is available in sheet and roll form. Transparent के नाम से समझ में आ रहा हो कि पारदर्शी, जिसमें चारों आर पार हम लोग देख सकते हो, ठीक है। It that contain polyurethane से मिलकर बनी होती है, बिल्कुल ये। It is it is to monitor the wound and protect on infection. मतलब देखिए ट्रांसफर ट्रांसपेरेंट ड्रेसिंग का इस्तेमाल कहाँ पे करते हैं, वहां पे करना होता है कि जब हमें घाव को रोज रोज देखना हो तो ड्रेसिंग लगा दो, उसके आर पार हमको दिखाई देगा घाव कितना है कितना नहीं है। अगर आप टे, टेगाडर्म के नाम से आपको मार्केट में मिल जाती है, देखिएगा ट्रांसपेरेंट यहाँ पे ड्रेसिंग है, ये ड्रेसिंग लगी हुई है हल्की सी इसके ऊपर, परंतु इसके आर पार हमको दिखाई दे रहा है ट्रांसपेरेंट ड्रेसिंग है ये, ठीक है। टेगाडर्म के नाम से मिलती है, थ्री एम टेगाडर्म के नाम से, film transparent film dressing frame style, ठीक है। यानी कि आर पार आप देख सकते हो टेगाडर्म और ओसाइटेस के नाम से और भी नाम से मिल जाती है आपको। टेगाडर्म सबसे फेमस है, टेगाडर्म के नाम से मिलती है आपको। आई होप कि आपको इतनी चीज़ें समझ में आई होगी। अब दो मिनट मेरी बात आप सुन लीजिएगा थोड़ा अच्छे से। इस तरह से पूरी पीडीएफ नोट्स आपको चाहिए और वीडियोस आपको चाहिए तो हमारी एक Medicine Treatment और Hospital से बेसिक नॉलेज की एक हम लोग कोर्स देते हैं। Indian Medical Lecture एप्लीकेशन है, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक आपको प्रॉपर मिल जाएगी। वहां पे आपको ये कोर्स देखने को मिलेगा, मेडिकल बुक किताब। इसमें क्या होगा, मेडिकल हमारी एक बुक बनाई गई है, पीडीएफ के रूप में मिलेगी, डाउनलोड करके फोटोकॉपी करवा सकते हो। वीडियोस मिलेगी, हमारे यूट्यूब के जितने भी वीडियोस है ये सारे मिलेंगे वहाँ पे, इनकी पीडीएफ मिलेगी। Medicine Treatment के अलावा और एडवांस क्लासेस आपको मिलेगी। इसमें बहुत सारी डिसीज है, सारी चीज़ें इंक्लूडेड है। वन ईयर तक की वैलिडिटी इसमें हम आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड करते हैं, जो कि एज अ एक्सपीरियंस आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक है, आप चाहो तो वहां जाके देख सकते हो। Thank you for watching guys, आपका अपना Indian Medical Lecture.